दोस्तों, जैसे कि आप जानते होंगे, WhatsApp अपने यूजर्स के लिए बैक टू बैक नए नए अपडेट्स लेके आता जा रहा है। ऐसे में रिसेंटली WhatsApp में जो न्यू अपडेट्स रोल आउट किए गए हैं वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाले हैं। ये सभी अपडेट्स जिनका यूज़र्स को बहुत दिनों से इंतज़ार था वो फाइनली WhatsApp में रोल आउट कर दिए गए हैं और अब आप WhatsApp पर बहुत कुछ कर सकते हैं। तो दोस्तों, कौन से WhatsApp के ये न्यू फीचर अपडेट्स और कैसे आप इनका यूज़ कर सकते हैं, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रमेश सिंह और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS Livelearning में। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि आप जानते होंगे, WhatsApp में न्यू अपडेट्स का यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको अपने WhatsApp को प्ले स्टोर में जाके अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद अब आप अपने किसी भी फ्रेंड की चैट को ओपन करके उसके मैसेज पर अपना रिएक्शन दे सकते हैं। यानी कि अपडेट करने के बाद इस तरह से आप अपने किसी भी फ्रेंड के मैसेज पर लॉन्ग प्रेस करेंगे, इस तरह से कुछ अलग-अलग इमोजीज का एक पॉपअप ओपन होगा। तो गाइज, इसमें आप किसी भी इमोजी पर क्लिक करेंगे तो सिलेक्टेड मैसेज पर आपका रिएक्शन चला जाएगा। जैसे कि मान लीजिए अगर आपको सिलेक्टेड मैसेज पर अपना लाइक रिएक्ट करना है तो इस तरह से आपको हार्ट इमोजी पर क्लिक करना है, जिसके बाद उस मैसेज में आपका लाइक रिएक्शन चला जाएगा। इसी तरह से आप सामने वाले की भेजी गई इमेजेस पर भी अपना रिएक्शन दे सकते हैं। उनमें थम्स अप, लाइक, सरप्राइज और थैंक्स के साथ साथ सैड या फिर लाफिंग इमोजी को रिएक्ट कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए अपनी मोबाइल गैलरी से इस तरह से आप अपनी कोई फ़ोटो सेलेक्ट करके अपने इस फ्रेंड को सेंड करना चाहते हैं और साथ ही फ़ोटो के किसी पार्ट को आप छुपाना चाहते हैं, उसे ब्लर करना चाहते हैं, तो वो भी अब आप इजीली कर सकते हैं। इसके लिए टॉप राइट कॉर्नर में आपको पेंसिल आइकन पर क्लिक करना है, जिसके बाद फोटो में कुछ भी ड्रॉ करने के अलग-अलग ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। तो गाइस, यहाँ पर आपको बॉटम साइड में अब एक और ब्लर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसको सेलेक्ट करके आप अपनी फ़ोटो के किसी भी पार्ट में अपनी फिंगर की हेल्प से ड्रॉ करेंगे तो वो पार्ट धुंधला हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं फ़ोटो में फेस पर अपनी फिंगर को ड्रैग कर रहा हूँ, तो जैसे कि आप देख सकते हैं पूरा फेस जो है वो ब्लर हो गया है। इसी तरह से आप अपनी फ़ोटो का कोई भी पोर्शन ब्लरी बना सकते हैं, ब्लर करके सामने वाले को सेंड कर सकते हैं। और सेम यही ट्रिक आप अपनी स्टेटस फ़ोटो अपलोड करते टाइम भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप WhatsApp पर अपने फ्रेंड्स को वॉइस मैसेज भी भेजते हैं तो ये अपडेट आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। जैसे कि आप जानते होंगे, माइक आइकन को इस तरह से ऊपर की तरफ ड्रैग करके आप WhatsApp में अपने किसी भी फ्रेंड को वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं। लेकिन अब आप न सिर्फ मैसेज रिकॉर्ड कर सकते हैं बल्कि पॉज ऑप्शन पर क्लिक करके वॉइस मैसेज को रोक सकते हैं और वापस माइक के इस आइकन पर क्लिक करके वॉइस मैसेज को कंटिन्यू रख सकते हैं। इसके साथ ही वॉइस मैसेज को डिलीट कर सकते हैं या फिर सेंड कर सकते हैं। अब अगर सामने वाला इसी तरह से आपको कोई वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करके सेंड करता है तो उसके मैसेज को आप दो गुना स्पीड बढ़ाकर सुन सकते हैं। यहाँ पर इसके लिए आपको इस पॉपअप पर क्लिक करना होगा, जिसके बाद सामने वाले के वॉइस मैसेज के साथ साथ अपने वॉइस मैसेज को भी आप डबल स्पीड में सुन सकते हैं। यही नहीं दोस्तों, अब आप सामने वाले के वॉइस मैसेज को सुनते हुए भी WhatsApp पर दूसरा काम कर सकते हैं, दूसरे फ्रेंड के साथ चैट कर सकते हैं, उसे मैसेज भेज सकते हैं। इसके लिए पहले आपको सामने वाले के भेजे हुए वॉइस नोट को प्ले कर देना है। प्ले करने के बाद आपको बैक बटन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपकी WhatsApp चैट लिस्ट ओपन हो जाएगी। लेकिन जिस वॉइस मैसेज को आपने प्ले किया है वो बंद नहीं होगा। यहाँ पर टॉप साइड में आप उस वॉइस मैसेज को प्ले होते देख सकते हैं। इस बीच आप दूसरे फ्रेंड के साथ भी चैटिंग कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप जानते होंगे, WhatsApp में आप अपने लास्ट सीन, प्रोफाइल फ़ोटो और अबाउट को या तो पब्लिक रख सकते हैं या फिर सिर्फ अपने कॉन्टैक्ट्स को ही शो कर सकते हैं या फिर सभी से छुपा सकते हैं। लेकिन इस न्यू अपडेट के बाद अब आप अपना लास्ट सीन, प्रोफाइल फ़ोटो और अबाउट को जिसको चाहो उसको दिखा सकते हैं और जिससे चाहो उससे छुपा सकते हैं। यानी कि आप अपने हिसाब से अपनी प्रोफाइल फ़ोटो, लास्ट सीन और अबाउट पर प्राइवेसी सेट कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको टॉप राइट कॉर्नर में थ्री वर्टिकल डॉट्स पर क्लिक करना है और सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद WhatsApp की सेटिंग्स पेज में आपको अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करना है और अकाउंट सेटिंग्स में प्राइवेसी ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्राइवेसी सेटिंग्स में आप लास्ट सीन का यह ऑप्शन देख सकते हैं। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद अब आपको यहाँ पर एक नया ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट। तो दोस्तों, माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट के इस ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है, जिसके बाद आपकी फ्रेंड लिस्ट ओपन हो जाएगी। तो यहाँ से आप इस तरह से अपने उन सभी कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट कर लीजिए जिनको आप अपना लास्ट सीन शो नहीं करना चाहते हैं। सेलेक्ट करने के बाद बॉटम राइट कॉर्नर में चेक मार्क के सर्कल पर आपको क्लिक कर देना है, जिसके बाद जितने भी फ्रेंड्स को आपने सेलेक्ट किया होगा उनसे आपका लास्ट सीन हाइड हो जाएंगे। उनके अलावा बाकी सभी फ्रेंड्स को आपके WhatsApp का लास्ट सीन बराबर शो होता रहेगा। इसी तरह से आप अपने कुछ सिलेक्टेड कॉन्टैक्ट से अपनी प्रोफाइल फ़ोटो को भी हाइड कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको प्रोफाइल फ़ोटो ऑप्शन पर क्लिक करना है और माई कॉन्टैक्ट्स एक्सेप्ट ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट से उन सभी कॉन्टैक्ट्स को सिलेक्ट कर लेना है जिनको आप अपनी प्रोफाइल फ़ोटो नहीं दिखाना चाहते हैं। यहाँ पर भी आपको सेव करने के लिए बॉटम राइट कॉर्नर में चेक मार्क के सर्कल पर क्लिक कर देना है। ठीक इसी प्रकार से दोस्तों आप अपने WhatsApp का अबाउट भी हाइड कर सकते हैं, कुछ सिलेक्टेड फ्रेंड से अपने अबाउट को छुपा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलता हूँ इसी तरह की नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।